जैहिन आप सभी का स्वागते बुंदेलखर न्यूस 24 में आपके साथ मैं जानवी चलिए बढ़ते हैं महुबा की कुछ खास खबरों की ओर मामला कबरे थाना छेत्र के कानपुर सागर हाईवे इस्तित दहरा गाउं के पास का है जहां हमीरपुर जिले के विवार थाना छेत्र के पीहर गाउं रहने वाला दर्शन कुछवा अपने एक अग्या साथी के साथ बाइक में सवार होकर महुबा जिले के दहरा गाउं में अ तक्कर मार दी और फरार हो गया तक्कर इतनी भीशन थी कि एक अग्यातिवा की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जब की दर्शन कुश्वा गंबी रूप से घायल हो गया हाथ से की सूष्णा मिलते ही मौके पर पहुची पुलिस ने घायल दर्शन को इलाज के लिए आनन में 108 एंबुलेंस की मदद से जिला स्पताल में भरती कराया जहां प्रात्मी कुप चार के बाद उसकी हालत में सुधार ना होने पर डॉक्टर ने उसे जांसी मेडिकल कॉलिज रैफर कर दिया है तो वहीं पुलिस ने मौतक के शफ को मोर्शरी में रखवा कर अग्रिम कार परवाही शिरू करती है हाथसे के सूष्णा मिलते ही सीओ सिटी राम प्रवेश राए एस जीम सदर मुहमद अवेश्ट एसिल्दा सदर बालकृष्ण सिंग ने जिला स्पताल पहुचकर घाली वक्से हाथसे की जानकारी कर माथतों को जरूरी दिशा निर्देश दिये है महबा से संबादाता रिंकू खान की रिपोर्ट गगावराचांक ने पहुचा है 200 मीटर पहले में अक्सिदान हो जिए है किस भाहन से हुआ है आप पता नहीं सार किस भाहन से हुआ कि गर गई है वह बडरे कर्था या तो बडरे कर से हुआ या तो पहें को इतंपर वाला थे महाई दिया हासे में युवक की मौत हुए क्या है पूरा ममलो क्या कारवाई पुलिस के दारा की गई सारी लोक की बहां से थे कुछ पता चला है जीसल मतर साहिए जीक